नमस्कार, क्विक न्यूज कार्यक्रम में आप सभी का स्वागत है। मेरा नाम है मनीष श्रीवास्तव और हम बात करेंगे WADA athlete biological passport symposium दो हज़ार बाईस के बारे में। WADA athlete biological passport A B P symposium दो हज़ार बाईस का आयोजन इस बार भारत में हो रहा है। इस तीन दिवसीय कार्यक्रम का उद्घाटन केंद्रीय युवा मामले और खेल मंत्री अनुराग सिंह ठाकुर ने आज नई दिल्ली में किया। इस कार्यक्रम में WADA के अधिकारी, उससे मान्यता प्राप्त प्रयोगशाला और छप्पन से अधिक देशों के प्रतिभागी आदि शामिल होंगे। ये WADA ए बी पी का तीसरा सिंपोजियम है और भारत में ये पहली बार आयोजित हो रहा है। इसका पहली बार आयोजन दो हज़ार पंद्रह में दोहा, कतर में हुआ था और दूसरी बार इसका आयोजन दो हज़ार अठारह में रोम, इटली में हुआ। इस सिंपोजियम का आयोजन राष्ट्रीय डोपिंग रोधी एजेंसी और राष्ट्रीय डोप परीक्षण प्रयोगशाला द्वारा किया जा रहा है। ए बी पी एक बहुत ही महत्वपूर्ण वैज्ञानिक उपकरण है जो खेलों में डोपिंग रोधी तंत्र विकसित करने में सहायक है। ये सिंपोजियम भारत में डोपिंग रोधी कार्यक्रम को मजबूत करने में सक्षम बनाएगी। इस पर चर्चा करते हुए केंद्रीय मंत्री अनुराग सिंह ठाकुर ने कहा कि भारत ने इस वर्ष डोपिंग रोधी कानून राष्ट्रीय डोपिंग रोधी अधिनियम दो हज़ार बाईस बनाया है। ये कानून वैश्विक डोपिंग रोधी अभियान में भारत की प्रतिबद्धता प्रकट करता है। इसके अलावा भारतीय खिलाड़ियों को अनजाने में डोपिंग से बचाने के लिए NADA, राष्ट्रीय फॉरेंसिक विज्ञान विश्वविद्यालय और भारतीय खाद्य सुरक्षा मानक प्राधिकरण के साथ मिलकर काम कर रहा है। राष्ट्रीय डोपिंग रोधी एजेंसी को चौबीस नवंबर दो हज़ार पाँच में सोसाइटी पंजीकरण अधिनियम अठारह सौ साठ के तहत स्थापित किया गया था। इसका कार्य भारत में WADA कोड के अनुसार डोपिंग रोधी नियमों को लागू करना, विनियमित करना और डोपिंग एवं इसके दुष्प्रभावों के बारे में जागरूकता पैदा करना है। विश्व डोपिंग रोधी एजेंसी की स्थापना नवंबर उन्नीस सौ निन्यानवे में की गई थी। WADA फाउंडेशन बोर्ड संयुक्त रूप से ओलंपिक समिति और पांच महाद्वीपों की सरकारों के प्रतिनिधित्व से मिलकर बनता है। WADA का मुख्यालय मॉन्ट्रियल, कनाडा में है। WADA की प्राथमिक भूमिका खेलों और देशों में एंटी डोपिंग नियम को विकसित करना और समन्वय स्थापित करना है।